Hello guys welcome to our channel Mister Sunlight और सनलाइट के इस बेहतरीन और ख़ास एपिसोड में आपका वापस से स्वागत है। तो सॉल्यूशंस मेरे को जो नज़र आ रहे हैं CORONAVIRUS के, या जो आप भी देख रहे होंगे, वो कुछ ऐसे हैं कि लिमिटेड हैं, लेकिन अगर हम उनको भी अगर उनको फॉलो करें तो कहीं ना कहीं जाकर हम रिड्यूस कर सकते हैं even after not doing lockdown. क्योंकि लॉकडाउन अगर हम करेंगे तो उससे हमारी इकॉनमी जो है वो रोज़ ही कम होती जाएगी, मतलब उसकी ग्रोथ नहीं हो पाएगी और ठप पड़ जाएगी, जिससे अनएम्प्लॉयमेंट, सोशल स्ट्रेस और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि डिस्टर्ब हो जाएगी और हम नहीं चाहते कि ऐसा कुछ हो। तो lockdown is not a particular solution. हाँ, एक तरीके से आप इंटेंसिटी कम कर सकते हैं CORONAVIRUS की, लेकिन एट द सेम टाइम एक जो गरीब आदमी है, अगर लेकिन हमें सबके बारे में एक तरीके से जो पॉलिसी मेकर है वो सभी के बारे में सोचेंगे। और इसी को इसी सोच के चलते प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जब 14 अप्रैल को AAROGYA SETU APP के बारे में कहा था, जिन सात शर्तों की बात उन्होंने करी थी उसमें से एक शर्त ये भी थी कि AAROGYA SETU APP को इस्तेमाल करना चाहिए और ये बहुत ज़रूरी है, मैंडेटरी है। क्योंकि देखिए इंडिया जो कि बहुत बड़ा इंटरनेट यूज़र है, बहुत बड़ा मार्केट है इंटरनेट यूज़र का, और यहाँ पे जो स्मार्टफोन्स हैं उसकी तादाद भी बहुत ज़्यादा है। तो कहीं ना कहीं हम टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके इस बड़े से पेंडेमिक को कहीं ना कहीं होल्ड कर सकते हैं, एक स्टेबल जगह पे ला सकते हैं। तो lot to learn in this video. और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए। तो लेट्स बिगिन। तो यहाँ पे जो न्यूज़ आ रही है वो CORONAVIRUS की जो यूके ने कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग जो ऐप उन्होंने दो से या तीन हफ्तों के बीच में वो इसे तैयार कर लेंगे, चार दिन पहले की न्यूज़ है। तो यहाँ पर इन्होंने ये सिर्फ ये बात कही है कि कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग क्या होगा, भले ये क्या अलग चीज़ है। कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग ये होगा कि जो अगर समझ लीजिए आप बात कर रहे हैं या फिर आप कहीं जा रहे हैं बाहर, क्योंकि देखिए अब चार मई से, अब देखिए कल से बिल्कुल या आज से जब मैं वीडियो अपलोड करूँगा तो चार मई से जब सब कुछ खुल जाएगा या ऑरेंज जोन में अगर कुछ खुल रहा है और ये सब कुछ हो रहा है, थर्टी थ्री परसेंट एम्प्लॉयज़ के अंदर अगर काम कर रहे हैं प्राइवेट सेक्टर और गवर्नमेंट सेक्टर, तो कहीं ना कहीं ये ज़रूरी बन जाता है कि हम टेक्नोलॉजी का एक बिल्कुल उम्दा यूज़ करके आ, इस चीज़ से काफ़ी तरीके से बच सकें और जो एक सेंसिबल पेशेंट है उसे क्वारंटीन कर सकें उसी टाइम पर, ताकि वो और दूसरे लोगों को आ, उस टाइम पीरियड में अफेक्ट ना कर पाए। इसके लिए सरकार ने काफ़ी गाइडलाइंस भी जारी कर रखी, क्वारंटीन सेंटर्स होने चाहिए हर एक ऑफिस के अंदर। और दूसरी बात कि AAROGYA SETU APP को हर बंदे को डाउनलोड करना, करना मैंडेटरी करना पड़ेगा। जो ऑफिस के एम्प्लॉयज़ हैं, सी ई ओज़ हैं, उन, उनके द्वारा जो डायरेक्टर्स और मैनेजिंग डायरेक्टर्स हैं वो उनको एक गाइडलाइन फॉलो करवानी पड़ेगी हर एक एम्प्लॉय से। तो यही है कि अब जो भी आदमी इन्फेक्टेड है, जैसे आपने इसमें आप फोटो में देख रहे हैं कि इन्फेक्टेड है, उसके बाद उसके अलर्ट्स उसके जो रिलेटिव्स हैं उनको सेंड किया जाएगा और एक इनडायरेक्ट अलर्ट भी सेंड किया जाएगा कि आ, एक उनके जो रिलेटिव के भी जो आगे रिश्तेदार हैं या फिर उनके भी जो दोस्त हैं या फिर और भी जो उनके खास लोग हैं उनको भी एक मैसेज सेंड किया जाएगा। तो यही है सब कुछ इसमें। लेकिन कंसर्न्स अभी ये आ रहे हैं कि क्या ये हमारी प्राइवेसी के लिए उचित मार्ग है? क्या हमारी जो गवर्नमेंट है हमसे जब ये पूछती है AAROGYA SETU APP में कि बताइए कि आप कभी कहाँ गए थे या फिर आपको अभी क्या लग रहा है, आपकी लोकेशन पता करती है, हर वक्त आपको ट्रैक करती है, कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग में तो यही होगा, अगर आपको वहाँ उसने ट्रैक कर दिया तो आपको क्वारंटीन करने के लिए बुलाएंगे और ये सब कुछ होगा। तो एक बड़ा कंसर्न यहाँ पे नज़र आता है कि क्या, क्या बड़ा कंसर्न ये नज़र आता है कि क्या प्राइवेसी हमारी रहेगी। तो इट ऑल हमारा एक टफ सिचुएशन है, तो हमें प्राइवेसी को ज़्यादा मैटर नहीं करना चाहिए। हाँ, हमें मैटर करना चाहिए अपनी हेल्थ को, और कहीं ना कहीं यूज़ इसका सबसे ज़्यादा पहली बात, अगर हमें CORONAVIRUS पेंडेमिक से बचना है तो हमें हमारे अंदर पेशेंस होना चाहिए। पेशेंस के बाद हमारी एक तो बहुत अच्छी बात मैं बताता हूँ, अगर आप ये ट्वेंटी ट्वेंटी में ये पेंडेमिक हो रहा है जहाँ इंटरनेट का पूरा वेब बिछ रखा है, तो ये बहुत आसान लगता है हर चीज़ करना। नहीं तो अगर आप ये सोचिए दो हज़ार तीन का जो सार्स वायरस था, अगर उस टाइम ऐसा कुछ हो जाता तो आप बताइए क्या ये सब कुछ संभव हुआ था? आज तो आ, या न जाने यूट्यूब है या न जाने ट्विटर है, न जाने इंस्टाग्राम है, आपको ऐसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं जो कि आपको अपनी बात रखने का और अपनी बात सरकार तक पहुंचाने का, सरकार की बात आप तक पहुंचाने का बिल्कुल नज़रिया, बिल्कुल ज़रिया बन चुकी हैं। तो ये मैं बहुत मानता हूँ कि ठीक है, अगर इस टाइम पे CORONAVIRUS हुआ है तो हमें उससे लड़ना चाहिए और human will power has always turn victorious in these times. बस पेशेंस रखने की ज़रूरत है। So thank you for the analysis and we I hope that you will subscribe our channel, like it और शेयर जरूर करिएगा दोस्तों। अभी ग्रोइंग चैनल है तो शेयर आपका बहुत मैटर करता है। आप, आप ज़्यादा शेयर मत कीजिए, अपने रिलेटिव्स को शेयर कर दीजिए, थोड़ा बहुत चैनल के बारे में पता चलेगा, थोड़ा बहुत वो देखेंगे, हमें भी अच्छा लगेगा। लाइक कर दीजिएगा अगर आपको वीडियो पसंद आई। Thank you and have a nice day ahead.